दुरु दक्षन चा सुप्त हॉवदक्त मद्याа विदूशक पसुन俗 फूल मद्या घमाला पसुन । आहे मद्या अपके परेंदर चोटा परेंदर, चुपचुप के मद्या बोरुंवे के परेंदर सुरेज्चाते शमॉर आज परेंदर स्रीया खुएअ सरीया राजपाल जिननी आपनेला आनंद धिलिला है। बहुत मज़ा आया ये सोभाग है ये यहाँ पे हर आदमी नहीं आ सकता क्योंकि भारत का पहला सारवजनी गनेश जो जिसकी स्थापना इतने साल पहले हूँ भाव साहिव रंगारी जी ने की थी और आज जो है मैं ये मैंने भारत में बहुत सारे गनपती जी के दर्शन के ज इस महले में शूटिंग करने जाता हूँ गनपती बपा जो है वो हर महले में पूरे देश में दुनिया में जहां मंदिर है बहां बपा का स्थान है लेकिन ये दिबिरू बपा का पहली बार मैंने देखा जिसमें एक अपने भारत की आनवान शान के लिए भी जब कोई बो बुराई की यहां से सुन सकें लेकिन सिर्फ सिर्फ कान बगह इतने बड़े बड़े कान होते हुएं लेकिन बगह रियक्ट कि आपके सामने अच्छाई अच्छाई सुना सकें दुनिया के हर जहर को पी हर बुराई को पचा सकें इतना बड़ा बपा का जो पेट है और उसमें बुराई को पचा के सिर्फ सिर्फ बिलकुल शांतिक साथ बैठे हुए एक बोलते हैं दुनिया कि हर बुराई को जहां से गंद आती है वही से दुरगंद आती है तो दुरगंद को दूर से सूंके और आ आज नहीं बप्पा की जब पूजा अदमी करता है तो पूरे संसार की पूजा करता है क्योंकि जब बोलते नायरया बढ़ते जंबू दीपे तो गनेश जी की पहली वो पढ़ती है तो पूरे विश्य के लिए एक्चुली बस उदयब कुटम कम जो है उसके सही परमान अगर कोई है तो हमारे देश पहले और आकरी गनपती जी है तो गनपती जी हमारे राजा हैं हम लोग कलाकार लोग हैं शिब के वंशज हैं हम लोग गनधर्व लोग हैं अब जो गनधर्वों के राजा होते हैं उन्हीं को तो बपा कहते हैं